Govind Singh Dotasra जी, आज का युवा, आज का युवा जिसकी उम्र 18 साल से 25 साल के बीच है, आप उसे 10 साल पीछे लेकर जाएंगे कि आपकी सरकार ने क्या किया था और आप उसे समझा पाएंगे कि मोदी के खिलाफ वोट दे वो आपको?
जी। नहीं नहीं। नहीं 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 नहीं, मैं दस साल पीछे नहीं ले जा रहा हूं, मैं मोदी जी की बात के ऊपर ही बात कह रहा हूं। मोदी जी कह रहे हैं कि मैं अस्सी करोड़ लोगों को अनाज दूंगा, तो अस्सी करोड़ लोगों को अनाज तब दे पा रहे हैं मोदी जी जब राइट टू फूड हम लेकर के आए थे। इन्होंने तो नोटबंदी की है, इन्होंने तो केवल महिला आरक्षण की बात की है, जो बिल पास करके राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के बाद में पता नहीं, पता नहीं कब लागू होगा।
इस देश में गोविंद सिंह डोटासरा जी, इस देश में सबसे लंबे समय तक शासन Congress पार्टी ने किया, लेकिन आरक्षण का बिल पास bjp ने किया, ये पूरा देश जानता है।
बिल्कुल, कब लागू होगा,
अब कब लागू होगा उसका जनता पूछेगी सवाल, या आप पूछिए, आप बनाइए मुद्दा।
कब लागू? पूछ रहे हैं ना, पूछ रहे हैं ना, हिंदुस्तान में या किसी भी विश्व की किसी देश में ऐसा कानून बना हो जो राष्ट्रपति के साइन के बाद में कब लागू होगा इसका किसी को पता नहीं है।
आरक्षण बिल पास हुआ है,
और आज जो सीए लागू करने की बात कर रहे हैं, ये दो हज़ार उन्नीस में पास हुआ था, तो दो हज़ार उन्नीस का आप चुनाव के दस दिन पहले ला रहे हैं, चार दिन पहले ला रहे हैं, तो आपकी मंशा पूरी तरीके से केवल देश के लोगों को, युवाओं को भ्रमित करने की है।
आप, आप, आप जनता को बता पाए Govind Singh Dotasra जी,
और हमारी मंशा बड़ी स्पष्ट है, हम जो कानून लेकर के आए वो कानून लागू भी हैं, उनका फायदा भी। आप बताइए, जो आ, हमारा ये जो आया थी बीमारी आई थी, कोविड आया था, अगर मनरेगा नहीं होती तो गरीब मर जाते, भूखों मर जाते। तो आप बताइए, फूड सिक्योरिटी एक्ट लागू हुआ हुआ नहीं होता तो हमारे देश के लोगों की, गरीब की क्या हालत होती। तो इस बात पे आप नहीं जाएंगे। कानून हमारे और मोदी जी उसके ऊपर अपने आप को चला रहे हैं और फिर हमारी बुराई कर रहे हैं। उनका खुद का एक कानून बता दीजिए, एक बात मुझे बता दीजिए। आप बताइए कि ये सीए दो हज़ार उन्नीस के बाद में बीस में लागू होना चाहिए, आज क्यों आया ये ये हेडलाइन क्यों? आज ये छः महीने का टाइम क्यों मांग रहे हैं बैंक से, एसबीआई क्यों मांग रही है समय, आप बताइए। और आज कैसे दे देंगे? ये जून तक का समय मांग रहे थे और आज जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया आज देना है तो इनको आज देना पड़ेगा। तो आप समझिए कि ये केवल मैनेजमेंट का खेल खेल रहे हैं, ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई का खेल खेल रहे हैं।
आपका मैनेजमेंट बहुत कमजोर है, Congress पार्टी का मैनेजमेंट बहुत कमजोर है,
नहीं, मैनेजमेंट कमजोर की बात नहीं, आप साथ नहीं दे रहे हो, एक दो चैनल को छोड़ दो, बाकी साथ नहीं दे रहे हो, हमारी बात पहुंच नहीं पाती है।
तो आपका पार्टी का कैडर कमजोर हो गया इसलिए नहीं पहुंच पा रही।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, देखिए पहुंच नहीं पा रही है। आज मान लीजिए सौ चैनल है, पिचानवे चैनल उस बात को नहीं चलाएंगे जो बात देश के लोगों के हित में होगी, उनको ऐसी चीजें परोसी जाएंगी। आप बताइए कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार का कल वर्डिंग की है और जिस प्रकार का जजमेंट Electoral Bond के ऊपर दिया है, वो बात नहीं चलेगी देश के प्रधानमंत्री की तरफ से आता है कि वो पाँच बजे देश को संबोधित करेंगे और वो स्लॉट आपसे खाली रखा जाता है।
आपको नहीं लगता Govind Singh Dotasra जी की नरेंद्र मोदी का मैनेजमेंट है और आपकी पार्टी का मैनेजमेंट कमजोर है?
मैनेजमेंट तो मैनेजमेंट तो पैसा दुनिया भर का, आप बताइए छह हजार करोड़ आठ हजार करोड़ कहाँ से क्या लाया। जब सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि इलीगल है ये पैसा, अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम थी और उससे पैसा जो आ, कमाया और उसका दुरुपयोग करके अगर देश के लोगों को गुमराह किया जाए तो ये तो अब अब समझ में आ रहा है ना लोगों के कि भाई आपने जो bjp के कार्यालय बनाए और जो खेल किया है तो ये कहाँ से किया, किस तरीके से किया।
गोविंद।
आप हर ब्लॉक, हर जिला, हर हर स्टेट के अंदर bjp का कार्यालय बन गया, यही तो पैसे हैं जिसको सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि ये इलीगल है, ये असंवैधानिक स्कीम थी और इससे जो पैसा जमा कराया उसका आप बताइए कि आपने किस बलबूते पे किस तरीके से कहाँ से ये धन लिया और उसके बदले आपने क्या समझौता किया, आप बताइए। आप पूरे एयरपोर्ट बेच रहे हैं, एलआईसी बेच रहे हैं, पता नहीं क्या क्या जो हमारी पीएसयू थी उनको बेच रहे हैं, तो उसके बदले में आप क्या ले रहे हैं, ये सब कुछ सामने आ जाएगा आज पाँच बजे तक।